Hello my dear students, तो ये क्लास एट का English Grammar का थर्ड चैप्टर है ये, और थर्ड चैप्टर से ये फर्स्ट वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये चैप्टर है the phrase and the clause. Phrase और क्लास। फ्रेज क्या होता है, क्लास क्या होता है, सबसे पहले हम फ्रेज के बारे में जानेंगे। Read the following sentences. The children were playing in the field. The group of words in the field makes some sense but not complete sense. It is not a sentence. It has neither a subject nor a predicate, so it cannot stand alone. Such a group of words is called a phrase. Phrases combine words into sentence. Phrase क्या होता है? फ्रेज वाक्य में शब्दों का वह समूह होता है जिससे कुछ अर्थ निकलता है पर पूर्ण अर्थ नहीं निकलता। इसका डेफिनेशन दिया हुआ है, a group of words without a verb, subject, object और प्रेडिकेट is called a phrase. अब देखिए, शब्दों का एक समूह जिसमें क्रिया, कर्ता, कर्म और विधेय नहीं होता, प्रेडिकेट नहीं होता, उसे हम फ्रेज कहते हैं। फ्रेज का कोई सब्जेक्ट नहीं होता, ऑब्जेक्ट भी नहीं होता, वर्ब भी नहीं होता, और यही कारण है कि इससे कोई अर्थ नहीं निकलता। नहीं, अर्थ तो निकलता है पर पूर्ण अर्थ नहीं निकलता। इसके आगे कुछ जोड़ेंगे या इसके बाद कुछ जोड़ेंगे तभी कुछ अर्थ निकलेगा, तभी पूरा अर्थ निकलेगा, अदरवाइज इसका अर्थ पूर्ण नहीं होता है। जैसे हम कहते हैं into the water, on the field, क्या फील्ड में क्या, ये सब फ्रेज ही है। इन द मॉर्निंग, सुबह को, क्या सुबह को, तो इससे कोई अर्थ नहीं निकला या पूरा अर्थ नहीं निकला, बस थोड़ा सा सुबह को। तो इस प्रकार से ऐसे जो सेंटेंस में जो वर्ड्स होते हैं इन्हें हम फ्रेज कहते हैं। और आगे हम इसको आइडेंटिफाई कहेंगे, इसको ज्ञात करेंगे कि पहचान करेंगे कि कैसे होते हैं फ्रेज। अब यहाँ पर देखिए कुछ वाक्य दिए हुए हैं, इनको मैं देखता हूँ।
The, the underlined groups of words in the following sentence are phrases. First देखिए, this chair is made up of wood, made up of, तो ये क्या है? का बन की बनी हुई है, ये क्या है? फ्रेज है। The axe was laying in the corner, तो देखिए कुल्हाड़ी कहाँ पड़ी है? लेइंग इन द कॉर्नर, कोने में, इन द कॉर्नर फ्रेज है। The book is kept on the table, रखी गई है, नहीं किताब मेज पर रखी गई है, तो ऑन द टेबल, ये फ्रेज हैं आपके। These phrases do not have a verb, subject और ऑब्जेक्ट इन देम। अब जो ये फ्रेज है इनमें न कोई सब्जेक्ट है, न कोई ऑब्जेक्ट है और न कोई वर्ब है, न ही क्रिया है। अब यहाँ पर हम पहचान करेंगे, encircle the phrases in the following sentences. The sun sets in the west, तो क्या हो जाएगा? In the west. She stood at the door, तो क्या हो जाएगा? At the door. I met him in the park, in the park. She kept the bottle on the table, on the table. बहुत इजीली आप इसका पता लगा लेंगे। He is a man with a lot of wealth, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? With a lot of wealth, with a lot of wealth. She was a man of great beauty, तो क्या हो जाएगा? She was a woman of great beauty, तो of great beauty. To my house, इसमें देखिए the beggar came to my house. Eight है, दे रैन वेरी फास्ट, तो वेरी फास्ट हो जाएगा। He walk towards, towards the river, नदी की ओर, ये देखिए towards the river. The old lady put the cloth in the almirah, तो इन द आलमीरा। थोड़ा अर्थ निकलता है पर पूर्ण अर्थ नहीं निकल रहा है इससे, ये फ्रेज होता है। तो हमने इस चैप्टर में, आई मीन इस वीडियो में हमने, अ, फ्रेज की पहचान की और इसके बाद पश्चात हम देखेंगे कि फ्रेज कौन-कौन से होते हैं। हैं, नाउन फ्रेज पढ़ेंगे, एडजेक्टिव फ्रेज पढ़ेंगे, तो ये आगे आप लोगों को बताया जाएगा। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में इसी से संबंधित, इसी चैप्टर से संबंधित कुछ और एक्सरसाइज लेकर के हम आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।